नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SGS education YouTube channel पर। मैं हूं अर्जुन डांगी और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कंप्यूटर में कैसे आप लाइव टीवी देख सकते हैं। यानी कि मोबाइल के अंदर आपको पता है कि आप jio tv पर या फिर बहुत सारे एप्लीकेशन आते हैं जिससे कि आप फ्री में लाइव टीवी देख सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। तो jio tv को आप कंप्यूटर पर कैसे चला सकते हैं एप्लीकेशन को, और कैसे आप फ्री में लाइव टीवी अपने कंप्यूटर पर देख सकते हैं, आइए जानते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और आपकी क्या राय है और क्या सुझाव है वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो सबसे पहले आपको गूगल पे सर्च करना है ब्लू स्टैक्स और ब्लू स्टैक्स डॉट कॉम पर पहुंच जाना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में एक एम बी का यहाँ पर सेटअप डाउनलोड होगा, इसको आप ओपन कर लीजिए। उसके बाद में ये ऑनलाइन डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आप इंस्टॉल नाउ पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर ये डाउनलोडिंग हो रही है। 399 एम बी यहाँ पर ये डाउनलोड होगा। उसके बाद में एक बार 62 एम बी और एक बार 70 एम बी, ये तीन बार डाउनलोड होता है। उसके बाद में आप इसके अंदर लाइव टीवी देखना चाह रहे हैं, लाइव गेम खेलना चाह रहे हैं तो भी खेल सकते हैं। एक तरीके से जैसे हम मोबाइल के अंदर एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं उसी प्रकार से इसके अंदर भी मोबाइल के सारे एप्लीकेशन चल जाएंगे। उसके बाद में इसमें भी प्ले स्टोर का ऑप्शन आपको मिलता है। आप प्ले स्टोर पे क्लिक करिएगा, अपना ईमेल अकाउंट से आप लॉगिन कर लीजिएगा, जीमेल अकाउंट से। उसके बाद में जैसे आप मोबाइल में एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं वैसे ही यहाँ पर आप jio tv सर्च करिए। यहाँ पर jio tv डाउनलोड होने के बाद आप ओपन करिए, आप अपने मोबाइल नंबर से इसमें लॉगिन करिए, ओटीपी आएगा। उसके बाद में देखिए जैसे कि मोबाइल के अंदर जो सारे आपको लाइव चैनल्स मिलते हैं देखने को, वैसे आप यहाँ पर देख सकते हो और बड़ी स्क्रीन पर आपको सब कुछ दिखता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। क्वालिटी भी आप इसमें अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, एचडी देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो बड़ी स्क्रीन पर अगर आप लाइव टीवी देखना चाह रहे हैं अपने कंप्यूटर पर तो ये सबसे आसान तरीका होता है।
तो आशा करता हूं कि कंप्यूटर पर लाइव टीवी कैसे देखते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। ब्लू स्टिक की मदद से हम कंप्यूटर पर लाइव टीवी देख सकते हैं। इसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को पता होगा, लेकिन लाइव टीवी देखना है तो आपको इसका इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करें। आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें। नमस्कार।